दोस्तो नमस्कार A2J concept में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे वर्ल्ड लार्जेस्ट सेलिंग चॉकलेट जिसका नाम है पल्स और ये डियस ग्रूप का है पल्स पास पास पल्स के नाम से आता है और बहुत ही ज़्यादा बिकता है पूरे भारत में बात किया जाए तो सबसे ज़्यादा बिकने वाला चैंडी चॉकलेट ही बन चुका है दोस्तों और आज इसका हमेरे रिव्यू करेंगे और क्वाल्टी है ये बहुत ही अच्छी क्वाल्टी है कच्चे आम फ्लिवर की क्वाल्टी है अंदर मसाला रहता है जैसे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है पास पास पल्स कच्च्चा आम विट टैंगी ट्विस्ट के साथ ही है तो ये चाहे बच्चे हो चाहे प्रोडक्स लिम्टेड और यह देख सकते हैं यहां पर यह दाया गंज सेंटरल दिल्ली का यह बना हुआ है और इसके नेट वेट की बात किया जा तो 680 ग्राम है और 170 यूनिट यानि 170 पीस इसमें वहता है और MRP की बात किया जा तो 170 रूपय यानि 1 रूपय का पीस है यानि 170 यूनिट है यानि 170 रूपय यह प्राइज आपको पढ़ जाती है दोस्तों लेकिन ये होलसेल में क्या प्राइज पढ़ता है यह चीज हम आपको बताएंगे लेकिन अगर इस चीज की होलसेल प्राइज आप जानना चाहते हैं, तो please हमें comment करें, और जो भी comment करके पूछेगा, उसे हम wholesale price comment में reply जरूर करेंगे, कि इसकी wholesale price क्या है, कितने में आपको ये wholesale में पढ़ जाता है, कितने में retail में, अगर आप retailer है, तो कितने में आपको पढ़ जाता है, ये सारी चीज़े हम बताएंगे, तो comment जरूर करें, तो दोस्तो पल्स chocolate के margin की बात किया जा, तो इसमें retail में बहुत ही अच्छी margin है, जिस तरीके से ये chocolate brand है, और बिकता भी है, उस हिसाब से देखा जाए, तो इसमें बहुत ही अच्छी margin मिलती है, तो क्या इसमें margin मिलती है, ये चीज़ अगर आप जानना चाहत फिर मिलेंगे कुछ अगली वीडियो में, जो की चकपटी, टॉफी या कुछ और, जो भी होगा, मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तो नमस्कार, जैहिंद